नमस्कार, आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के जिले यमुनानगर के रक्षक विहार नाके के पास की तस्वीरें और आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि किस तरीके से कल रात को यहाँ पर, जी हाँ, चिकन और यहाँ पर अंडे का काम किया जाता था, जिस रेड़ी पे कुछ अज्ञात युवकों के द्वारा, जी हाँ, बताया जा रहा है कि अज्ञात युवकों के द्वारा, एक आप सभी को जानकारी दे दें कि यहाँ पर एक जो है हट बनाई हुई थी जिसको जो है आग लगा दी जाती है। और उसके बाद आप सभी को जानकारी दे दें कि ये जो है इन्होंने टेम्परेरी सामान रखने के लिए कमरा छोटा सा बनाया हुआ था जिसके अंदर गैस सिलेंडर भी बताया जा रहा है। ये तो अपनी दुकान खैर 8:30-9 बजे बंद करने के बाद अपने घर की तरफ चले जाते हैं, लेकिन आसपास के लोगों के द्वारा फायर ब्रिगेड को सूचना दी जाती है और फायर ब्रिगेड जब इन्हें फोन करती है तो इन्हें पता चलता है कि जो इनका खोखा था जिसके अंदर ये पूरा काम किया करते थे उसके अंदर गैस सिलेंडर भी था। आप लोग देख सकते हैं कि गैस सिलेंडर भी फट गया है। जी हाँ, ये गनीमत ये रही कि बड़ा हादसा हो सकता था, लेकिन बड़ा हादसा होते होते टल गया है। बताया जा रहा है कि यहां पर जो है काफी नुकसान भारी मात्रा में हो सकता था, लेकिन कहीं ना कहीं नुकसान काफी हुआ है। लेकिन नुकसान सिर्फ सामान का हुआ है, नुकसान जान का नहीं हुआ, क्योंकि कोई भी व्यक्ति आसपास नहीं था। आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर जो है बर्तन टूटे हुए देख सकते हैं, विस्फोट होते हुए देख सकते हैं और सिलेंडर में आग लग गई थी, जिसके बाद सिलेंडर फटने वाला था, लेकिन गैस कम होने के कारण फटा नहीं। आप सभी से अनुरोध है जो भी इस वीडियो को देख पा रहा है शेयर जरूर करते रहेगा। आपको बता दें कि किस तरीके से पूरी घटना जो है हो सकती थी। हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, क्या कुछ उनका पूरा नाम है, बातचीत करने का प्रयास करते हैं। क्या नाम है भैया आपका?
मेरा दीपक है जी।
दीपक जी, क्या कुछ पूरा मामला हुआ था कल रात के आपके साथ ये?
सर हम अपने काम बंद करके, काम ख़त्म करके चले गए थे। उसके बाद यहाँ पर हमें 10 बजे 10:30 बजे खबर आई कि तुम्हारे खोखे में आग लगी हुई है। फिर हम मौके पे आए, देखा,
किसने आपको सूचना दी कि आग लगी है यहाँ पे?
हमें फ़ोन किया गया था जी यहाँ से नंबर पढ़ के बोर्ड से।
अच्छा, फायर ब्रिगेड से।
हाँ जी, तो उन्होंने सूचना दी भी आग लगी हुई है, इसलिए हम आए, हमने देखा, बस देखा सब कुछ राख था।
अच्छा जी, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे, अंदर क्या क्या सामान, सिलेंडर वगैरह भी बताया?
सामान कम से कम हमारा 20-25 हज़ार रुपये का सामान था सर।
क्या कुछ कहना चाहेंगे, बड़ा हादसा हो सकता था लेकिन कहीं ना कहीं कोई व्यक्ति नहीं था, किसी पर कोई शक है कोई व्यक्ति?
बड़ा हादसा हो सकता। नहीं सर, नहीं सर, नहीं सर, किसी पर कोई शक नहीं है।
लेकिन लग तो ऐसे रहा किसी जो जानकार है उसका ही काम होगा ये।
हाँ जी, हाँ जी, किसी ने ना किसी ने कुछ ना कुछ ऐसे ही कराया जी।
तो कितने समय से काम कर रहे हैं यहाँ पर?
हमारा यहाँ कम से कम 5 साल से काम है
तो और हमेशा आते जाते हैं, ऐसा कभी नहीं हुआ?
सब। कभी नहीं आज तक यहाँ से कभी एक गिलास तक नहीं उठा जी।
तो आपको किसने सूचना दी, फायर ब्रिगेड ने ही सूचना दी?
हाँ जी, सब आए थे यहाँ से, फ़ोन किया किसी ने, हमें ये नहीं पता उन्होंने से कहा किसी ने किया भी तुम्हारे खोखा जल रहा है, बस हम आए
अच्छा। तो फिर आपको क्या सूचना मिली थी फोन मतलब कि
भी आपके खोखे में आग लगी हुई है, इसलिए हम सारा कुछ राख था।
फिर आप आके देखा तो सारा कुछ राख ही था। तो क्या कुछ है, क्या कुछ लग रहा है आपको कुछ?
नहीं, कुछ नहीं कह सकते सर, हम किसी का नाम नहीं ले सकते, किसी ने कराया ऐसे थोड़ी, मतलब जब आज देखा ही नहीं हमने।
लेकिन 5 साल से आप यहाँ पर काम करें, लेकिन ऐसी घटना पहली बार हुई है।
पहली बार हुई है सर।
तो कोई जान का नुकसान तो नहीं हुआ?
नहीं हुआ सर, कोई नहीं था।
क्योंकि कोई नहीं था। लगभग कितने बजे आप ये दुकान बिल्कुल सही सलामत छोड़कर गए थे?
9:30 बजे।
अच्छा, हमेशा हर रोज इतने बजे चले जाते थे?
हाँ जी, इतने बजे 9-10 बजे चले जाते हैं।
और फिर आपको कॉल कितने बजे आता है?
10:30 बजे।
10:30 बजे की दुकान में ऐसे ऐसे आग लग गई है और बिल्कुल सारा कुछ जलकर राख हो गया है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, हादसा हो गया, राख हो गया।
जी हाँ, तो लगभग 10:30 बजे की कॉल आती है इन्हें और बताया ये जाता है कि आप लोग देख सकते हैं कि जो हट इन्होंने बनाई थी, जो बलियां इन्होंने लगाई हुई थी, वो सारी जलकर राख हो गई है। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम अमित है।
अमित, क्या कुछ कहना चाहेंगे कि इतनी बड़ी घटना हो जाती है?
मैं वर्कर हूँ, मैं वर्कर हूँ यहाँ का।
अच्छा, आप वर्कर हो। अमित, क्या कुछ कहना चाहेंगे, आपकी दुकान पर इतनी बड़ी, कितने बजे जाते हैं आप?
क्या करना कि मैं तो चले जाता हूँ टाइम से ही। सवेरे आते रोनी आई मेरी।
अच्छा, क्योंकि आपका तो जिंदगी भर का पैसा था, आप तो यहाँ से पैसे कमाते थे और आपकी रोजी रोटी थी ये तो, और आपकी रोजी रोटी आज किसी ने राख कर दी है।
हाँ, मेरी माँ भी आई। हाँ, रोनी आई थी मेरी तो। हाँ, क्या कहूँ, जिसकी वो है तो उसका बस क्या कहे, केबल हो बच्चे का उसके भी, और क्या कहे।
क्या कुछ कहना चाहेंगे जिसने कृत्य किया? तो काफी नुकसान हो गया है।
हाँ,
तो जी हाँ, रोजी रोटी पर आग लगा दी है किसी व्यक्ति ने। बताया जा रहा है कि नाम पता उसे मालूम नहीं है, लेकिन जिस व्यक्ति ने कृत्य कर कर दिखाया बेहद ही शर्मनाक कृत्य है। आप सभी को जानकारी दे दें कि सारा सामान जो है जलकर राख हो गया है। आप सभी को जानकारी दे दें कि इनके पास जितने भी बर्तन थे, जितने भी इनके पास इंस्ट्रूमेंट्स थे, जितने भी इनके यूज़ किया करते थे, वो सारे जलकर राख हो गए हैं। गरीमत देखिए किस तरीके से। जी हाँ, ये क्या चीज़ है? पतीला, एल्यूमिनियम का भिगोने का आप लोग हाल देख सकते हैं।
एल्युमिनियम का भगोना।
लेकिन गरीमत ये रही है, सिर्फ सामान का नुकसान हुआ है, किसी भी व्यक्ति की जान का नुकसान नहीं हुआ है। खैर गरीमत भगवान से ये रही है कि किसी भी जो है जान का इसमें नुकसान नहीं हुआ है, केवल ये जो सामान है। और लेकिन ये जो कृत्य लग रहा है, ये आसपास के लोगों का कहना है कि आपसी किसी क्या ही कृत्य है जो इस दुकान को भाप रहा था और उसने मौका मिलते ही ये कार्य जो है कर कर दिखाया, जिसमें हजारों रुपए का नुकसान एक बेचारे गरीब व्यक्ति को हो गया है, जो यहाँ से अपने घर का खर्चा चलाया करता था, जो यहाँ से घर का खर्चा चलाने के साथ साथ काम किया करता था। तो आप लोग देख सकते हैं तमाम आसपास के लोग मौजूद हैं। तो आप मुझसे हमको दे दीजिए इजाजत। आज तरीन खबरों के लिए बने रहे IBN24 के साथ। नमस्कार।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।